हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे एक बहुत ही छोटे स्टॉक के बारे में। पाँच रुपये पचास पैसे पे फ़िलहाल ट्रेड कर रहा है। फिफ्टी टू वीक लो की अगर मैं बात करूँ तो आज ही बनाया है फाइव पॉइंट फोर ज़ीरो पे। फिफ्टी टू वीक हाई की अगर बात करूँ तो तेईस रुपये पे है। आज का अगर वॉल्यूम आप देखेंगे तो बाई में सिक्सटी सिक्स थाउजेंड है और सेल में नाइन्टी नाइन थाउजेंड है। सुबह सेल में काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी था, लेकिन फिर यहाँ पे बाइंग हुई है और एक ट्रेंड रिवर्सल देखने को मिला है। टोटल ट्रेडेड वॉल्यूम अगर आप यहाँ पे देखेंगे थ्री लाख सिक्सटी फोर थाउजेंड। अब आगे क्या करना चाहिए वो हम जानते हैं इस वीडियो में। ये है 45 मिनट चार्ट और यहाँ पे आप देखिए 540 के लो से रिवर्स हुआ है। वन डे चार्ट की अगर मैं बात करूँ तो ऑल टाइम लो पे था आज। वन डे चार्ट नेगेटिव हुआ 14.35 पे और फिलहाल रेजिस्टेंस इसका छः रुपया तीस पैसे पे। अगर आपको सेफ रहना है तो 630 के बाद ऐड कीजिए, 6.30 के बाद। लेकिन हो सकता है अपर सर्किट लगते हुए ऊपर जाए और यहाँ से नीचे भी जा सकता है, कोई श्योरिटी नहीं है कि ऊपर ही जाएगा। बट अगर आप चाहें तो छोटा क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं, एक रिस्क ले सकते हैं यहाँ पे। क्योंकि मार्च की अगर मैं बात करूँ तो मार्च में अट्ठारह रुपये के पास ये स्टॉक ट्रेड कर रहा था। उसके बाद जो स्लो डाउन आया है वहाँ से कंटिन्यूस नीचे गया है। नौ रुपये पे रुका था, फिर रिवर्सल देखने को मिला बारह रुपये सत्तर पैसे पे, लेकिन फिर उसके बाद कंटिन्यूस डाउन साइड। फिलहाल पाँच रुपये पचास पैसे पे है। छोटी क्वांटिटी ऐड कीजिए, ज़्यादा बाई ना करें, उतना ही क्वांटिटी ऐड कीजिए जो आप लॉन्ग रन के लिए रख सकते हैं। और अगर वो पैसा आपको विड्रॉ करने नहीं मिले तो भी चलेगा, वही अमाउंट इन्वेस्ट कीजिएगा, ज़्यादा अमाउंट इन्वेस्ट ना करें। बहुत ही risky call है, बट थोड़ी क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं यहाँ पे bc power में। लॉन्ग टर्म के हिसाब से एक अपसाइड देख सकते हैं, देखने को मिल सकता है इस काउंटर में। सो bc power पे ध्यान रखें, चाहिए तो थोड़े दिन ट्रैक कीजिए, बाद में ऐड कीजिए, लेकिन काफ़ी अट्रैक्टिव प्राइस है, इसलिए मैं आपको बताना चाहता था bc power के बारे में। तो इसे ज़रा अपना वॉच लिस्ट में ऐड करके रखें। आज के दिन में काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग मोमेंटम देखने को मिल रहा है। Three sixty four, three lakh sixty four thousand का क्वांटिटी ट्रेड हुआ है और अभी भी buy quantity and sell quantity अच्छा खासा मेंटेन्ड है। सो उस हिसाब से प्लान करें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं 5.55 हो गया बात करते करते, यानी पाँच पैसा और ऊपर आ चुका है ये स्टॉक। तो ज़रा ध्यान दीजिए एंड छोटी क्वांटिटी ऐड करना, ज़्यादा रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ से और भी नीचे जा सकता है, बट छोटी क्वांटिटी देखिए अगर आप ऐड कर सकते हैं तो करिए। एंड लॉन्ग टर्म व्यू रखें, शॉर्ट टर्म व्यू ना रखें। काफ़ी risky call है, पहले ही बता दूँ, यहाँ से नीचे भी जा सकता है, तो उसी हिसाब से ट्रेड अपना प्लान कीजिएगा। Thanks for watching this video. Please do subscribe for regular updates.